एक बहुत बड़ी आर्ट गैलरी ने कॉंटेस्ट टिक्लेयर किया उसमें उन्होंने अनाउंस किया कि जो भी पेंटर पीस को डिपिक करने वाली वर्ल्ड की सबसे अच्छी पेंटिंग बनाएगा उसको 10 मिलियन डॉलर का इनाम मिलेगा ये बात पूरी दुनिया में फैल गई और पूरी दुनिया से वहींट कया ही किया साथ इसाथ मीडिया वाले भी बैठे होए थे और मीडिया वालों के साथ हजारों लोगों की भीड भी जमा थी क्योंकि प्राइज अमाउंट इतना बड़ा था तो सबका इंटरस्ट था ये जानने में कि कौन जीतेगा कि वो पेंटिंग कैसी होगी और कौन वो पेंटर होगा जिसको इतना बड़ा माउंट मिलेगा फाइनली वो दिन आ ही गया महाँ पर सारी ही पेंटिंग्स देखने लायक थी और एक से बढ़कर एक थी उसमें से कुछ पेंटिंग्स थी जहाँ पर सबसे ज्यादा भीड़ थी जैसे एक पेंटिंग्स थी जहाँ पर एक बिल्कुल साफ पानी की नदी बह रही थी जिसके पीछे कुछ पहाड थे उसके ओपर बर्व चमी हुई थी और पीछे से सन्राइज हो रहा था एक और पेंटिंग्स थी जहाँ पर पेंटर ने पीस को डिपिक किया था फुल मून नाइट के थुरू यानि कि एक बिल्कुल पीसफुल लेक थी जिसका पानी बिल्कुल स्टिल था इतना स्टिल कि उसके अंदर आप रिफ्लेक्शन देख सकते थे आस पास में जो भी कुछ था उसका बिल्कुल एक मिरर की तरह और बिल्कुल डाक आस्मान में कुछ तारे चमक रहे थे और एक चांद चमक रहा था उसके अलावा एक पेंटिंग थी जिसमें बिल्कुल सफेद बादल थे नीला आस्मान था और बिल्कुल हरी-हरी घास थी यानि कि सारी ही पेंटिंग्स ऐसी जिसको देख करके ही मन शान्त हो जाए तो कॉंटेस्ट बहुत ही टफ था वैकि सारी पेंटिंग्स एक से भढ़कर एक थी तो जजिस के लिए शॉटलिस्स करना कि कॉंसी पेंटिंग बेस है दाट वस वेरी-वेरी डिफिकल्ट लेकिन वो मूश्मेंट आ ही गया जब जजिसने अपना माइंड मेक अप कर लिया और एक painting को इन सारी paintings में से select कर लिया और उस painting को एक बड़ी से curtain के पीछे रख दिया सामने वो सारे painters बैठे होए थे मीडिया वाले थे और हजारों लोगों की भीड थी सब की curiosity भड़ती चली जा रही थी क्योंकि amount बहुत बड़ा था लेकिन जैसे ही वो परदा हटा और सामने से सब ने उस painting को देखा तो सब हैरान रह गए सब एक दूसरे की शकल देखने लगे किसी को कुछ समाई नहीं आ रहा था कि actual में हो क्या रहा है क्योंकि वो painting जो वहाँ पर दिख रही थी तो सब को लगा कि शयद उस art gallery से कोई गलती हुई है या judges से कोई गलती हुई है और किसी गलत painting को वहाँ पर रख दिया है तो कुछ painters एक साथ गए जा करके उस art gallery के उनर से मिले और जा करके उससे पूछा कि क्या ये कोई गलती है, गलती से कहीं और ये देख करके सारे मीडिया वाले अपनी जगे से खड़े हुए और भागते हुए गए उस आर्ट गैलरी के उनर के पास में और अपने माइक सुनके मूँ के आगे कर दिये तो अगेन वो आर्ट गैलरी का जो उनर था वो हलका सा मुस्कर आया और उसने कहा कि मुझे कुछ बोलने से पहले एक बार इस पेंटिंग को आप लोग ध्यान से देखिए थोड़ा पास से देखिए शायद आपको कुछ ऐसा नजर आए जो दूर से नजर नहीं आ रहा है क्योंकि आप सबने एक चीज तो देख ली कि इस पेंटिंग में आंधी है तुपान है चारों तरफ सब कुछ तहस नहस हो रहा है आसमान में बिजली कड़क रही है काले बादल है ये सब तो आपने देख लिया लेकिन एक चीज नहीं देखी कि इस पेंटिंग में एक घर भी है उस घर में एक चोटी सी खिड़की है जहां पर एक आदमी खड़ा हुआ है ध्यान से जा करके देखिए वो जो आदमी खड़ा हुआ है और बाहर देख रहा है उस घर से उसके चेहरे पर कोई डर नहीं है बलकि एक हल्की सी मुस्कान है एक ठहराव है एक सुकून है और यही है शान्ती का असली मतलब यानि कि शान्ती का मतलब यह नहीं है कि हमारे बाहर सब कुछ शान्त है और फिर हम शान्त हैं क्योंकि वो टेंप्ररी है असली शान्ती का मतलब ये है कि हमारे बाहर चाहे जो कुछ भी हो रहा हो हम अंदर से पूरी तरह से शान्त है हमारा मन शान्त है क्योंकि जिसका मन शान्त नहीं है उसको चाहे आप कितनी भी सुन्दर से सुन्दर जगे पर ले जा कर के बिठा दो वो वहाँ पर भी जा कर के दुखी ही रहेगा लेकिन दूसरी तरफ से जिसका मन शान्त है उसके बाहर चाहे कुछ भी हो रहा हो चाहे म Всем कैसा भी हो चाहे उसके आस पास में सब कुछ तहस नहस हो रहा हो तुफान हो लेकिन वो अंदर से बिलकुल शान्त रहेगा और यही है शान्ती का असली मतलब